ITI CBT परीक्षा 2022। जैसे कि आप सभी को मालूम है, अभी ITI सीबीटी परीक्षा जारी है और ITI के छात्र एग्जाम दे भी रहे हैं। ऐसे में ITI के छात्रों का बहुत सारा कमेंट था कि सर आप पेपर सॉल्व करा दीजिए। तो फाइनली आज की डेट में आपका जो होने वाला है 31 अगस्त का पेपर, जो आज की डेट में ITI के छात्र गए थे एग्जाम देने, जो घर आने के बाद व्हाट्सएप के माध्यम से यहाँ पर क्वेश्चन भेजे कि सर आज की डेट में ये क्वेश्चन पूछा गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया था। सारे क्वेश्चन को मैंने क्रम से यहाँ पर कवर कर लिया है, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा, पूरी जानकारी यहाँ पर मिलने वाले किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए थे। ये question IT second year electrician trade के लिए सभी लोग ध्यान दीजिएगा। चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन उनके द्वारा भेजा गया था कि यहाँ पर कि जो यहाँ पर एम्पलीफायर दिखाया गया है चित्र में, ये निमी से क्वेश्चन है। इसमें पूछा गया था कि एम्पलीफायर का नाम क्या है। ये जो सामने एम्पलीफायर आपको दिखाई दे रहा है, इसका नाम पूछा गया था कि इसका नाम क्या है। देखिए साथियों, इसका जो नाम होता है, इसमें मैं आपको कई बार बता चुका, इसको बोला जाता है class B push pull amplifier. और पहचानने का यदि तरीका की बात करें तो इसको देखकर आप आसानी से पहचान सकते हैं, जो कि यहाँ पर आपको साफ तौर पे इंडिकेट कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर बी हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, मिला लीजिएगा सभी लोग। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि सत्य तालिका किस लॉजिक गेट को संदर्भित करती है। ए ऑप्शन यहाँ पर दिया गया OR gate, B option not gate और सी ऑप्शन एंड गेट और डी ऑप्शन दिए गए नॉर गेट। देखिए समझने का प्रयास कीजिएगा, यहाँ पर ए और यहाँ पर बी दिया गया बराबर वाई बी, मतलब कि यहाँ पर ए बी बराबर कह रहा है तो क्या हो जा रहा है, ये आपका वाई बराबर यहाँ पर आ जा रहा है ए बी। तो यहाँ पर आप क्या कर रहे हैं, गुणा कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए अब इसमें आपका शून्य शून्य कर रहा है तो यहाँ पर शून्य हो जा रहा है, और एक और यहाँ पर शून्य कर रहा है तो शून्य हो जा रहा है। मतलब कि समान संख्या जब आ रही तो समान हमको यहाँ पर आंसर देखने को मिल जाता है। और जब असमान यहाँ पर संख्या जैसे कि शून्य और एक है तो यहाँ पर हमको असमान यहाँ पर यहाँ पर मिल रहा है, और यहाँ पर एक और एक यहाँ पर है तो हमको एक प्राप्त हो रहा है। मतलब कि शून्य शून्य करने पे शून्य आ रहा है और एक एक करने पर एक आ रहा है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर समान संख्या से क्या हो रहा है, ये आपका यहाँ पर समान इसका आंसर आ रहा है। तो ये जो आपका होता है किसका होता है, ये आपका होता है एंड गेट का, नोट कर लीजिएगा। सी ऑप्शन आपका क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जिसकी अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि एक ट्रांजिस्टर में आधार सामग्री का विशेष गुण क्या है। ए ऑप्शन हल्के से डोप किया हुआ और बहुत पतला, बी ऑप्शन भारी और बहुत पतला, सी ऑप्शन हल्के से डोप किया हुआ और बहुत बड़ा, डी ऑप्शन भारी और बहुत बड़ा। तो साथियों यहाँ पर सही होता है ऑप्शन नंबर ए अर्थात हल्के से डोप किया हुआ और बहुत पतला। ऑप्शन नंबर ए हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, सभी लोग मिला लीजिएगा। अगला क्वेश्चन इसमें पूछा गया था जो कि क्वेश्चन नंबर आपका बावन है। इसमें पूछा गया था कि बिंदु संपर्क विकसित डिफ्यूजन और मिश्र धातु जंक्शनों के तरीकों का उपयोग करके किस उपकरण का निर्माण किया जाता है। ए ऑप्शन इंडक्टर अर्थात प्रेरकत्व का, बी ऑप्शन प्रतिरोधक का, सी ऑप्शन संधारित्र का और डी ऑप्शन ट्रांजिस्टर का। तो साथियों यहाँ पर सही होता है ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि बिंदु संपर्क विकसित डिफ्यूजन और मिश्र धातु जंक्शन के तरीके का जो उपयोग करके जिस सामग्री का हम निर्माण करते हैं उसको ट्रांजिस्टर बोला जाता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि जे एफ ई टी में पिच ऑफ वोल्टेज का क्या प्रभाव है। ए ऑप्शन कोई रिक्तीकरण क्षेत्र मौजूद नहीं, बी ऑप्शन ड्रेन करंट शून्य हो जाता है, C option reverse bias voltage शून्य हो जाता है और डी ऑप्शन है चैनल की चौड़ाई का अधिकतम मान है। तो साथियों यहाँ पर सही होता है ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल करेक्ट आंसर, ड्रेन करंट शून्य हो जाता है, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि ऐसी प्रतिरोधक और भार को शुरू करने और रोकने के लिए संपर्ककर्ता का मानक कर्तव्य चक्र कोड क्या होता है। ये कोड होता है जैसे कि A C one, A C two, A C three, A C four. तो इसमें यहाँ पर जो पूछा गया इसको रोकने के लिए, ठीक है, रोकने के लिए संपर्ककर्ता का मानक कर्तव्य चक्र कोड क्या होता है। तो इसका होता है साथियों ए सी टू। क्या होता है? ए सी टू होता है। और ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल देखने को मिल जाता है करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जिसमें अगला क्वेश्चन इसमें पूछा गया था कि डायनामिक्स और ट्रांजिस्टर के अनुसार ड्राइव का वर्गीकरण कौन सा है। A option short time duty drive, B option सविराम ड्यूटी ड्राइव और सी ऑप्शन देंगे स्वचालित नियंत्रण ड्राइव और डी ऑप्शन देंगे परिवर्तनीय स्थिति नियंत्रण ड्राइव। तो साथियों यहाँ पर सही होता है ऑप्शन नंबर डी, जिसको परिवर्तनीय स्थिति नियंत्रण ड्राइव के नाम से जाना जाता है। डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि किस शब्द से तात्पर्य है कि किसी पदार्थ का द्रव्यमान इलेक्ट्रोलाइट से एक कूलाम विद्युत द्वारा मुक्त होता है। ए ऑप्शन विद्युतीय अपघटन, बी ऑप्शन विद्युतीय लेपन, सी ऑप्शन इलेक्ट्रो नकल और डी ऑप्शन लगे विद्युतीय विद्युतीय रासायनिक तुल्यांक। तो साथियों यहाँ पर आपका क्वेश्चन के अनुसार सही हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, जिसको इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विपमेंट अर्थात विद्युतीय रासायनिक तुल्यांक के नाम से जाना जाता है। डी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि एक गैर पारंपरिक ऊर्जा स्रोत कौन सा है? A option lignite, B option सूर्य की किरणें, सी ऑप्शन संग्रहित पानी और डी ऑप्शन देंगे चूड़ित कोयला। तो साथियों यहाँ पर क्वेश्चन आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी सूरज की किरणें, बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया था और ये आपका ईएस से क्वेश्चन है। किससे? ईएस से क्वेश्चन पूछा गया था कि जब एक कार्यकर्ता उपलब्ध संसाधनों का उपयोग करके सर्वोत्तम उत्पादन लाने में योगदान देता है तो कार्यकर्ता खाली स्थान होता है। ये किस कार्य, किस प्रकार के कार्यकर्ता के अंतर्गत जाना जाता है? तो इसको बोला जाता है साथियों क्या, उत्पादन के नाम से, सॉरी उत्पादक के नाम से। ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाता है, मिला लीजिएगा। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था कि संचार में शामिल है। ए ऑप्शन हम जो शब्द बोलते हैं, बी ऑप्शन हमारे शारीरिक आंदोलनों और चेहरे के भाव, सी ऑप्शन हाव भाव संकेत प्रतीक और दिखावट और डी ऑप्शन देखिए ऊपर के सभी। तो साथियों यहाँ पर सही होता है आपका ऑप्शन नंबर डी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। ऊपर के जितने आपके ऑप्शन दिए गए ए बी सी, ये बिल्कुल आपके सही दिए गए क्वेश्चन के अनुसार जो कि संचार में शामिल है। डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जिसमें अगला यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि भावनाएँ हो सकती है, यानी किस प्रकार की भावनाएँ हो सकती है, सकारात्मक हो सकती है या नकारात्मक हो सकती है, या नकारात्मक और सकारात्मक दोनों प्रकार की हो सकती है या कोई नहीं। तो जो इमोशन होता है साथियों ये कई प्रकार के हो सकते हैं, आपका पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है और निगेटिव पॉजिटिव दोनों हो सकता है। तो यहाँ पर हम कहेंगे क्वेश्चन के अनुसार ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, नकारात्मक और सकारात्मक दोनों तरह के इमोशन होते हैं। Option number C correct answer हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जो कि अगला क्वेश्चन साथियों इसमें पूछा जा रहा है कि नियोक्ता अपने कौशल और योग्यता के अलावा उम्मीदवार के खाली स्थान की तलाश करते हैं। ए ऑप्शन पैसे की, बी ऑप्शन स्थिति की, सी ऑप्शन भावनात्मक बुद्धि की और डी ऑप्शन देखिए ऊपर के सभी। तो साथियों यहाँ पर सही होता है ऑप्शन नंबर सी, जिसको भावनात्मक बुद्धि अर्थात इमोशनल इंटेलिजेंस के नाम से जाना जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जो कि अगला क्वेश्चन पूछा गया था कि औपचारिक रूप से अपना परिचय देने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, भर्ती या फैसले को या आत्म परिचय को या मांगना। तो इसको बोला जाता है साथियों आत्म परिचय, जो कि औपचारिक रूप से अप-, अपना परिचय देने को बोला जाता है सेल्फ इंट्रोडक्शन अर्थात आत्म परिचय। सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन को देखिए। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जा रहा है कि केवल 30 सेकेंड में स्मार्ट और शक्तिशाली तरीके से अपना परिचय देना खाली स्थान कहलाता है। A option elevator pitch, B option briefcase, C option भाषण और डी ऑप्शन त्वरित काल। तो देखिए इसमें आपका जो कंफर्म यहाँ पर सही आंसर दिया गया वो आपका ऑप्शन नंबर ए दिया गया। जो छात्र ए ऑप्शन मारे होंगे उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था कि जब किसी व्यक्ति को इस बात की जानकारी दी जाती है कि वह लक्ष्य तक पहुँचने के प्रयास में कैसा कर रहा है तो उसे क्या कहा जाता है? ए ऑप्शन सत्यापन बोला जाता है, या तर्क बोला जाता है, या प्रतिक्रिया बोला जाता है, या भयावह बोला जाता है। तो उसको बोला जाता है साथियों प्रक्रिया, जो कि इसको फीडबैक बोला जाता है कि आप अच्छे कार्य करें, आप अपने कार्य में ध्यान दीजिए। तो ये क्या हो जाता है, एक तरह से फीडबैक हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा गया था इसमें कि सकारात्मक टिप्पणियों के बाद सुधार के लिए सुझाव देना और सकारात्मक टिप्पणियों के साथ समापन करना खाली स्थान कहलाता है। इसको क्या बोला जाता है साथियों? इसको बोला जाता है जो कि बर्गर फीडबैक तकनीक। ऑप्शन नंबर जो यहाँ पर दिया गया हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया गया है। सी ऑप्शन हम करेक्ट आंसर मारेंगे। आगे देखिए अगले क्वेश्चन को, जिसमें अगला क्वेश्चन साथियों यहाँ पर पूछा जा रहा है कि डीसी जनरेटर का आर्मेचर प्रतिरोध बहुत कम क्यों होता है या बहुत कम क्यों है? ए ऑप्शन आर्मेचर धारा कम करें, B option armature voltage drop को कम करें, सी ऑप्शन कम वजन के साथ आर्मेचर चलाएं और डी ऑप्शन आर्मेचर का तापमान कम करें। तो साथियों यहाँ पर सही होता है ऑप्शन नंबर बी कि आर्मेचर वोल्टेज ड्रॉप को कम करें। बी ऑप्शन क्वेश्चन के अनुसार आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, जिसमें अगला क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बड़ी क्षमता के डीसी जनरेटर योक बनाने के लिए किस धातु का उपयोग किया जाता है? ढलवा लोहा का या नर्म लोहा का या एल्युमिनियम का या रोल्ड स्टील का? तो साथियों इसमें प्रयोग किया जाता है रोल्ड स्टील, जिसको इस रोल्ड स्टील के नाम से जाना जाता है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन जो आईटीआई के छात्रों ने भेजा, जिसमें ये पूछा गया था कि डीसी शंट मोटर में सामान्य गति से नीचे कौन सी गति नियंत्रण विधियां प्रदान करती है? तो इसमें प्रदान करती है जिसको बोला जाता है आर्मेचर नियंत्रण विधि। ये आपकी यहाँ पर विधि जो होती है ये आपका प्रदान करती है। Option number C correct answer हो जाता है। दोस्तों डेली आप इस तरह के क्वेश्चन जानना चाहते हैं, किस तरह के क्वेश्चन परीक्षा में पूछे जा रहे हैं, तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसको दबाइए और बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए।